तो कल ऐतिहासिक world test championship का फाइनल खत्म हुआ, जिसमें टीम New Zealand ने शानदार जीत हासिल की है। इस वीडियो में हम आपको टीम इंडिया के हार के उन पांच कारणों से रूबरू कराएंगे। टीम इंडिया की हार की सबसे पहली वजह रही दोनों ओपनरों का ना चल पाना। जी हाँ, पहली पारी में रोहित और शुभमन ने अच्छी शुरुआत दिलाने की कोशिश तो की और बासठ रन जोड़े थे, लेकिन जो टीम के लिए काफ़ी साबित नहीं हुआ। वही भारत की हार की दूसरी सबसे बड़ी वजह रहे चेतेश्वर पुजारा। जी हाँ, टीम इंडिया की दीवार कहे जाने वाले चेतेश्वर पुजारा दोनों ही पारियों को मिलाकर 20 रन से ज़्यादा नहीं बना पाए। जी हाँ, पहली पारी में आठ रन केवल और दूसरी पारी में पंद्रह रन बना सके। टीम इंडिया के तीसरी बल्लेबाज का ना चल पाना टीम इंडिया को खासा महंगा पड़ गया। टीम इंडिया की हार की तीसरी वजह रहे कप्तान Virat Kohli. जी हाँ, सबसे पहले तो टीम चयन को लेकर ही उनकी काफ़ी आलोचनाएं हो रही थी। साफ कहा जा रहा था कि इस पिच पर तेज गेंदबाजों को मदद मिलेगी, लेकिन वो दो स्पिनर के साथ उतरे। इसके अलावा बल्ले से भी वो कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर पाए। पहली पारी में चौवालीस रन, वही दूसरी पारी में सिर्फ तेरह रन बना पाए थे। टीम इंडिया की हार की चौथी वजह रहे जसप्रीत बुमराह। जी हाँ, टीम इंडिया की तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह अपने शानदार गेंदबाजी के लिए जाने जाते हैं, लेकिन इस टेस्ट मैच में वो अपनी खराब गेंदबाजी के वजह से याद किए जाएंगे। टीम इंडिया की हार की पांचवी वजह रहे रविंद्र जडेजा। जी हाँ, तेज गेंदबाज के मददगार इस पिच पर टीम इंडिया पहले तो दो स्पिनर के साथ उतरी, जहां पर रविंद्र जडेजा के लिए कुछ भी करने के लिए नहीं था। पहली पारी में तो सिर्फ सात दशमलव दो ओवर उन्होंने गेंदबाजी की। इसके अलावा बल्ले से भी रविंद्र जडेजा ने कुछ खास योगदान नहीं दे पाए, जहां पहली पारी में केवल पंद्रह रन, वही दूसरी पारी में सिर्फ सोलह रन ही वो बना पाए। तो यही रही वो पांच वजह जिन्हों जिसके वजह से टीम इंडिया को world test championship की फाइनल में हार का सामना करना पड़ा। आपको क्या लगता है इस मैच में बारे में, नीचे कमेंट्स में बताइए। साथ ही देश और दुनिया की ऐसी ही छोटी बड़ी अपडेट्स के लिए देखते रहिए News Chatter को।